जियो समर सर्प्राइस ओफर और जियो धन्दनादन ओफर को यूज करने बाले आब आज चौक जाओ क्योंकि आज मैं आपको इस वीडियो में आपकी भविस से बताने चड़ा हूँ जी हाँ फ्रेंद्स इस वीडियो में आपको बताओंगा 15 जुले के बाद क्या होगा उन इस्ति आहीं समर संपर्प्राइस आफर को एक्टिवेट करके रखना और क्या होगा और उन तो फ्रेंस पहले हम बात करेंगे जियो की ओन यूजर के बारे में जिनो ने पहले से जियो धन्दना दना अफर को एक्टिबेट किया है जिया फ्रेंस अगर उनों नो ये 15 जुले के बाद फिर से 309 की डिचर्स की तो उने सर्फ 28 दिन की बहले जिटे मिलेगा जिनके जिस के साथ 28 जीबी का डाटा हार दिन एक जीबी के तोर पार और उसके साथ अनलिमिटेट कॉल और इसे मैस तो रहे गाई आप बात करते हैं जियो सामार सर्फाइस अफर की बार में जिन जिन इउसर ने जियो सामार सर्फाइस अफर को बक्त रहे थे अक्टिबेट किया क्या होगा उनका 15 जियो सामार सर्फाइस अफर को अक्टिबेट कर रहे थे ताभी वह वह लिखा था कि 90 डेस प्लास 28 डेस मिलेगा फिर भी मैंने जियो केयर को कॉल किया और उनको बता है यह मेरी समय सा तो उन्होंने सब सब बता दिया जिन इउसर ने जियो सामार सर्फा की मतलब 309 की अगर किसी ने रिचार्ट के तो उनको सेर्फ 28 डेस के वह लिख वही पर मैं आपको एक और बात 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 बाताना चाता हूं जीन उसर ने सिर्फ धन्दना दन ओफर को एक्टिवेट किया है उसका वह लिख पंदरा जोलाई ता खताम हो जाएगा अगर उसने उसके बाद 309 की रिचर्ट की तो उसको सर्फ 28 डेस की वहले डिटे में लगा और वही पर अगर कोई जी यह उसर ने उनके सिम से पहली बर 309 की रिचर्ट कर वार आया है तो उन्हें 84 डेस के वहले डिटे आसानी से मिलेगा तो फ्रेंस अब हम तो एही कहेंगे कि ज झाल